दोस्तों, आज मैं आपको भिंडी और आलू की बहुत ही अलग तरीके से सब्ज़ी बनाकर दिखाऊँगी, जो कि होने वाला है सरसों डालकर भिंडी और आलू की सब्ज़ी। आपने कई बार भिंडी आलू खाई होगी, लेकिन आज आप यहाँ से बहुत ही डिफरेंट तरीका सीख कर जाने वाले हो। तो यहाँ पर सबसे पहले भिंडी को धोकर हम काट लेते हैं, जब तक हमारा आलू उधर सीज रहा है। आलू को हम पाँच मिनट तक लगेगा सीजने के लिए, तब तक इधर भिंडी को हम अच्छे से काट कर तैयार कर लेते हैं। और भिंडी के लिए हम यहाँ पे मसाला बना रहे हैं तो यहाँ पर डालना है आपको खूब सारा सरसों डालना है और लहसुन डालना है और कुछ एक्स्ट्रा मसाला नहीं डालना है। उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। जब तक हमारा आलू सीज चुका है, हम कढ़ाई चढ़ा देंगे। जब तक आलू ठंडा हो रहा है, इसमें डालेंगे तेल और यहाँ पे डाल देंगे भिंडी को। तो भिंडी को हम यहाँ पर सिर्फ नमक डालकर यहाँ पे भून लेंगे अच्छे से। और यहाँ पे देखिए आलू को तब तक हम छील लेते हैं। आलू को छीलने जब तक इधर छीलेंगे तब तक हमारा इधर भिंडी भी अच्छे से भुन जाएगा। तो यहाँ पर आलू को छीलते हुए यहाँ पे भिंडी को बीच बीच में चलाते रहना है, वरना जल जाएगा। तो यहाँ पर दोनों काम हमारा साथ में हो जाएगा। तो देखिए आलू भी हमारा अच्छे से छिल चुका है और, और भिंडी भी इधर अच्छे से भुन चुका है। तब क्या करेंगे, हम इधर भिंडी को उतार लेते हैं अलग बर्तन में। उसके बाद में डाल देंगे तेल, इसी कढ़ाई में पचफोरन डालेंगे, जीरा, प्याज डालेंगे यहाँ पर और इन दोनों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद यहाँ पे नमक और हल्दी को डाल देते हैं। इन सबको डालने के बाद प्याज को अच्छे से थोड़ा गलने देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे टमाटर को। तो टमाटर यहाँ ज़रूर डालें आप। उसके बाद टमाटर को भी अच्छे से गलने देते हैं, तब तक इधर आलू को हम इस तरीके से कटिंग कर लेते हैं छोटे छोटे पीसों में। तो टमाटर और प्याज अच्छे से गल चुका है, अब इसमें डाल देंगे हम आलू को। और आलू को डालने के बाद दो से तीन मिनट अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि आलू जो हमारा सीझा हुआ है, भिंडी को हम पहले ही भून लिए थे। यहाँ पे हम डालेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, सभी मसाले को डालते हुए यहाँ पे अच्छे से भूनेंगे। और देखिए यहाँ पे आलू भून चुका है, इसमें डाल देंगे भिंडी को। और भिंडी और आलू को अच्छे से दो से तीन मिनट इसके साथ भूनेंगे। उसके बाद डाल देंगे सरसों और जो लहसुन पीस के रखे थे उसको डाल देंगे यहाँ पे। और थोड़ा सा यहाँ जो मिक्सर में बचा था उसको धो के हम डाल देंगे, पानी को वेस्ट नहीं करना है। उसके बाद डालने के बाद क्या करेंगे, इसे अच्छे से चला कर यहाँ पर हम इसे मसाला डाल देते हैं, मिक्स मसाला। उसके बाद इसे हम दो से तीन मिनट तक ढक कर अच्छे से पकाएंगे। देखने में कितना टेस्टी लग रहा है आप देख सकते हो। तो इस तरीके से भी आप खा सकते हो अगर आपको पसंद है सूखा तो, नहीं तो अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए सब्जी तो यहाँ पर आप थोड़ा सा पानी डाल दें यहाँ पे। और यहाँ पे मिक्स मसाला सबसे लास्ट में जाएगा। उसके बाद हम इसे ढक देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमारा एकदम से टेस्टी और बहुत ही लाजवाब सब्जी बन के हो चुका है रेडी। तो इसे सर्व कर लेते हैं दोस्तों। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा।